हाय दोस्तों, मैं पीयूष वेलकम करता हूं आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है Netwaves Institute. दोस्तों आज हम डिस्कस करने वाले हैं PGDCA में फर्स्ट सेमेस्टर में जो programming in VB.NET का पेपर है उसके बारे में। इसकी यूनिट फर्स्ट को मैं डिस्कस करूंगा। तो दोस्तों यूनिट फर्स्ट को डिस्कस करने से पहले मैं आपको इसका सिलेबस दिखाना चाहूँगा। सिलेबस में दिया हुआ है object oriented programming concept, object oriented programming compare to traditional programming, object, messages, methods, classes, inheritance, polymorphism. तो दोस्तों इस पूरे सिलेबस को मैंने दो पार्ट में डिवाइड किया हुआ है। इस वाले वीडियो में मैंने डिस्कस किया हुआ है कि Object Oriented Programming कॉन्सेप्ट्स क्या होते हैं, Traditional Programming और Object Oriented Programming में अंतर क्या होता है। बाकी जो Object Oriented Programming के कॉन्सेप्ट हैं जैसे कि अपना ऑब्जेक्ट्स हो गए, मैसेज हो गए, मेथड्स हो गए, क्लासेस हो गई, इनहेरिटेंस हो गया, पॉलीमॉर्फिज्म हो गया, इन सबको मैं वीडियो नंबर टू में डिस्कस करूंगा। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ आप लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए हम टाइम ना वेस्ट करते हुए शुरू करते हैं कि लैंग्वेजेस क्या होती हैं, प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस क्या होती है। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं Object Oriented Programming language के बारे में। अब दोस्तों Object Oriented Programming language को समझने से पहले मुझे समझना पड़ेगा कि लैंग्वेजेस क्या होती हैं। तो दोस्तों अगर लैंग्वेज में सिंपल भाषा में बात करूं तो लैंग्वेज क्या है? लैंग्वेज एक माध्यम है जिसमें हम अपने आप को एक्सप्रेस करते हैं, अपने आइडियाज़ को एक्सप्रेस करते हैं, अपनी ओपिनियंस को एक्सप्रेस करते हैं एक दूसरे के साथ। अगर लैंग्वेज नहीं हो तो कम्युनिकेशन नहीं हो पाए। ठीक उसी तरीके से हमारा कंप्यूटर प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस होती हैं। अब कंप्यूटर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज क्या करती है? कंप्यूटर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज कंप्यूटर के साथ कम्युनिकेशन करने में हमारी हेल्प करती है। प्रोग्रामर्स कंप्यूटर को प्रोग्राम बना के देते हैं, कंप्यूटर उन प्रोग्राम को समझता है और जो उस प्रोग्राम में लिखा हुआ है टास्क उसको पूरा करता है। तो ये हमारी प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस की डेफिनेशन है। अब ये जो कंप्यूटर प्रोग्राम्स होते हैं बनते काहे में? ये कंप्यूटर लैंग्वेजेस में बनते हैं। अब लैंग्वेजेस अभी के टाइम पे, आज के टाइम पे बहुत सारी लैंग्वेजेस एग्जिस्ट करती हैं। सी है, सी प्लस प्लस है, जावा है, पाइथन है। अब ये डिपेंड करता है आपके ऊपर कि आप अपनी लैंग्वेज को कैसे सेलेक्ट करते हैं या कौन सी लैंग्वेज आपको सबसे आसान लगती है जिसमें आप अपनी कंप्यूटर प्रोग्रामिंग कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आगे चलते हैं। अब दोस्तों हम लोग आते हैं कि लैंग्वेजेस को, लैंग्वेजेस की तीन ब्रॉड कैटेगरीज होती हैं। पहली होती है Machine level language, दूसरी होती है असेंबली, तीसरी होती है High Level Language. दोस्तों High Level Language की दो ब्रांचेज होती हैं, एक होती है Procedure oriented programming और दूसरी होती है Object Oriented Programming. हमको जो पढ़ना है वो पढ़ना है Object Oriented Programming. पर दोस्तों Object Oriented Programming पढ़ने से पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि Machine level लैंग्वेजेस क्या थी, Assembly लैंग्वेजेस क्या थी और High Level लैंग्वेजेस क्या थी और क्यों हमारी Object Oriented Programming डेवलप हुई।
तो चलिए सबसे पहले चलते हैं Machine level language के ऊपर। अब दोस्तों Machine level language zero one के फॉर्म में थी। अब ज़ीरो वन का फॉर्म मतलब बाइनरी नंबर्स का फॉर्मेट। एक सिंपल सा प्रोग्राम बनाना होता था तो उस प्रोग्राम को हमको ज़ीरो और वन में लिखना पड़ता था। अच्छा, जब ये ज़ीरो वन में लिखते थे हम प्रोग्राम्स को तो इसके लिए कन्वर्जन की रिक्वायरमेंट नहीं होती थी, क्योंकि ये डायरेक्टली कंप्यूटर रीडेबल फॉर्मेट है। इसका मतलब कंप्यूटर जो प्रोग्राम पढ़ता है वो ज़ीरो वन के फॉर्मेट में ही समझता है और उसके फॉर्मेट में ही उसको पढ़ता है। दूसरी बात, तीसरी बात दोस्तों, ये जो है मशीन डिपेंडेंट Language थी। मशीन डिपेंडेंट Language का मतलब ये होता है कि अगर किसी प्रोग्राम को आपने बनाया है किसी पर्टिकुलर मशीन के ऊपर तो ज़रूरी नहीं है कि वो दूसरी मशीन पे वैसा का वैसा ही चल जाए। अगर मशीन चेंज होगी तो आपको आपका प्रोग्राम भी चेंज करना पड़ेगा। अच्छा, उसके बाद फिर क्या है कि ये बहुत हार्ड है ह्यूमंस के लिए, ये बहुत हार्ड है कि हम इसको समझ सकें, हम इसको पढ़ सकें, तो इसलिए ये बहुत टफ पड़ती है। इसके अलावा इसको इसलिए ये टीडियस भी है और एरर प्रोन भी है। अब एरर प्रोन का मतलब ये होता है कि अगर इसमें एरर, मतलब इसमें अक्सर एरर्स आ जाती हैं। आप खुद ही समझिए ना, अगर जैसे एक प्रोग्राम बनाना हो आपको, उसको उसके सभी कोड्स को आपको ज़ीरो या वन में लिखना पड़े और एक भी ज़ीरो एक वन बन जाए या वन एक ज़ीरो बन जाए तो एरर्स जनरेट हो जाएंगी और फिर आपको पूरा प्रोग्राम दोबारा चेक करना पड़ेगा। तो इसलिए यह बहुत एरर प्रोन Language है। इन सब की वजह से ही दोस्तों Assembly Language को इंट्रोड्यूस किया गया, Assembly Language को डेवलप किया गया। अब हम लोग आते हैं Assembly Language के ऊपर। अब दोस्तों असेंबली में क्या है, असेंबली में programming जो होती है वो इंग्लिश के एब्रीविएशन कोड्स में होती है। अब एब्रीविएशन कोड्स जैसे कि ऐड हो गया, सब्सट्रैक्ट हो गया, मल्टीप्लाई हो गया, इन कोड्स को कंप्यूटर समझता है और इसमें दिए गए नंबर्स को ये आपस में ऐड कर देता है। तो ये थोड़ी सी आसान है Machine level language से। लेकिन दोस्तों क्योंकि ये मशीन पे चलती है इसलिए इसको कन्वर्ट करना पड़ता है, मतलब हमें Assembly Language को Machine level language में कन्वर्ट करना पड़ेगा। और ये जो कन्वर्जन होता है ये असेंबलर करता है। तो असेंबलर एक ऐसा प्रोग्राम होता है जो Assembly level language को Machine level language में कन्वर्ट करता है। अब दोस्तों Assembly Language क्या है, थोड़ा सा ईजी है रीड करने के लिए। मतलब अगर अपन मशीन की बात करें तो मशीन से तो ईजी है, लेकिन फिर भी ये टीडियस है, मतलब फिर भी टफ पड़ती है क्योंकि इसमें आपको मेमोरी को मैनेजमेंट भी मैनुअली करना पड़ता है। इसके अलावा क्या है दोस्तों, एक अगर सिंपल सा हमको टास्क परफॉर्म करना पड़े तो उसके लिए बहुत, उसके लिए हमें बहुत सारे इंस्ट्रक्शंस लिखने पड़ते हैं। मतलब एक सिंपल टास्क के लिए भी हमें बहुत सारे इंस्ट्रक्शंस लिखने पड़ते हैं। तो अब ये सब चीज़ें, ये सब प्रॉब्लम्स थी Assembly level language की। तो इन सब प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए High Level Languages को इंट्रोड्यूस किया गया। अब High Level Languages क्या हैं? High Level Languages तो हैं सिंपल इंग्लिश जैसी होती हैं, इसमें कुछ रूल्स होते हैं, उनको फॉलो कीजिए, अपना प्रोग्राम बनाइए, वो कंप्यूटर सब कुछ खुद करेगा, आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, आपको सिर्फ अपना प्रोग्राम बनाना है। दोस्तों जैसे कि असेंबली कन्वर्ट होती है मशीन के अंदर, वैसे High Level Language को भी कन्वर्ट किया जाता है मशीन के अंदर, और इसके जो कन्वर्टर्स होते हैं वो होते हैं कंपाइलर्स और इंटरप्रेटर्स। ये है ईजी होती है, मतलब ये असेंबली से बहुत आसान होती है, इसको आसानी से पढ़ा जा सकता है और रीड किया जा सकता है, और इसके अलावा इसके अंदर बड़े प्रोग्राम्स भी आसानी से बनाए जा सकते हैं, और ये मेनली अपना प्रोग्राम डेवलपमेंट में यूज़ की जाती है। अब दोस्तों High Level Language को दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, पहली है Procedure oriented programming और दूसरी है Object Oriented Programming. तो चलिए अब हम समझते हैं Procedure oriented programming क्या होती है। दोस्तों Procedure oriented programming के अंदर बड़े प्रोग्राम्स को छोटे-छोटे प्रोग्राम्स में डिवाइड किया जाता है और इन प्रोग्राम्स को हम फंक्शंस या रूटीन्स बोलते हैं। ठीक है, अब ये जो programming Language है ये प्रोसीजर कॉल कॉन्सेप्ट पे काम करती है। मतलब हमें जिसकी रिक्वायरमेंट होगी, जिस फंक्शन की रिक्वायरमेंट होगी, उस फंक्शन को हम कॉल कर लेंगे और वापस भेज देंगे। अपन इसको ऐसा समझ सकते हैं, अगर मैं एक सिंपल एग्जांपल में समझाऊं आपको तो मैं इसको ऐसा समझा सकता हूं कि जैसे हमने मकान, हमको मकान बनवाना है, अब हमको अपना हाउस बनवाना है तो ये तो नहीं हम खुद शुरू हो जाएंगे, हम भाई इंजीनियर को बुलाएंगे, फिर इंजीनियर ठेकेदार को बुलाएगा, ठेकेदार लेबर को बुलाएगा, लेबर जो है वो भी चार टाइप्स की होगी, जैसे प्लम्बर होगा, इलेक्ट्रीशियन होगा, मिस्त्री होगा, और ये सब लोग अपना काम अलग-अलग करेंगे। अगर ये लोग आपस में कम्युनिकेशन सही नहीं रखेंगे तो मकान सही नहीं बनेगा। तो उसी तरीके से अगर हम बड़े प्रोग्राम को हमको बनाना है तो हम उसको छोटे-छोटे प्रोग्राम्स में डिवाइड कर लेंगे और जब जिसकी रिक्वायरमेंट पड़ेगी हम उसको बुला लेंगे। तो दोस्तों ये था हमारा Procedure oriented programming. अच्छा, इसमें होता क्या है दोस्तों कि जो हमारा डेटा होता है हम उसको ग्लोबल रख देते हैं। ग्लोबल का मतलब सबसे ऊपर वाली लेयर में, ठीक है। अब जिस जिस फंक्शन को उस डेटा की रिक्वायरमेंट होती है वो फंक्शन उस डेटा को यूज़ कर लेता है। इसके अलावा जो फंक्शंस होते हैं उनको अगर, अ, उनके पास खुद का लोकल डेटा भी होता है, ठीक है, तो ये लोकल ये फंक्शंस जो है लोकल डेटा को भी यूज़ करते हैं और ग्लोबल डेटा को भी यूज़ करते हैं, ठीक है। तो ये हमारा पूरा था Procedure oriented programming. मतलब इसमें क्या हुआ, अगर मैं इसको एक, अम, इसकी समरी समझाऊं तो बड़े प्रोग्राम्स को छोटे प्रोग्राम्स में डिवाइड किया जाता है, उसको हम फंक्शंस बोलते हैं, ठीक है। इसमें डेटा जो है ग्लोबल रखा जाता है, उस डेटा को सभी फंक्शंस यूज़ करते हैं और ये सभी फंक्शंस आपस में कम्युनिकेशन करते हैं। अब दोस्तों Procedure oriented programming के एग्जांपल्स क्या है, सी है, फॉरट्रैन है, बेसिक है, पास्कल है, जितनी लैंग्वेजेस हैं ये सारी हमारी Procedure oriented programming languages हैं।
अब दोस्तों मैं आता हूँ इसमें प्रॉब्लम क्या थी जो हमने Object Oriented Programming को डेवलप किया। तो इसको हम बोलते हैं कि क्या प्रॉब्लम थी जिसकी वजह से हम Object Oriented Programming पे आए। तो दोस्तों जैसा मैंने आपको बताया था कि बड़े प्रोग्राम्स को छोटे-छोटे प्रोग्राम्स में डिवाइड किया जाता है, इसको हम फंक्शन बोलते हैं। और ये फंक्शन जो है आपस में डेटा शेयर करते हैं, ठीक है, डेटा शेयर करते हैं और डेटा एक्सेस करते हैं। अब दोस्तों होता यह है कि इसमें जो मेन एम्फेसिस होता है वो फंक्शन के ऊपर होता है, मतलब फंक्शन को आपको सेफ रखना है और जो डेटा होता है वो ग्लोबल रखा रहता है। जब डेटा ग्लोबल होता है और ये डेटा इतने सारे फंक्शंस के बीच में शेयर होता है, फंक्शन नंबर वन हो गया, फंक्शन नंबर टू हो गया, फंक्शन नंबर थ्री हो गया, फंक्शन फोर हो गया, फंक्शन फाइव हो गया, और ये जब डेटा एक दूसरे पे पास होता है तो ये डेटा जो है इंडिपेंडेंट हो जाता है। और जब ये डेटा इंडिपेंडेंट होता है तभी प्रॉब्लम शुरू होती है। जब ये डेटा इंडिपेंडेंट होता है तो कोई तीसरा फंक्शन जो कि इनका मेंबर नहीं है वो इसको चेंज कर सकता है या ले सकता है या चुरा सकता है या एक्सेस कर सकता है। तो जब डेटा ही एक्सेस हो गया तो आपकी सिक्योरिटी तो, सिक्योरिटी तो ख़त्म हो गई। तो इसलिए ये जो इसका, इसका जो मेन इशू था वो यही था कि इसमें जो है डेटा जो है ग्लोबल रहता है, वो ग्लोबल डेटा सब फंक्शंस के द्वारा एक्सेस किया जाता है और जब ये फंक्शन इसको एक्सेस करते हैं तब ये डेटा जो है इंडिपेंडेंट हो जाता है और इस बीच में इसको कोई भी एक्सीडेंटली चेंज कर सकता है या इसको एक्सेस कर सकता है। सबसे बड़ी प्रॉब्लम तो यही थी, इसकी वजह से हम Object Oriented Programming को, इसकी वजह से हमने Object Oriented Programming के कॉन्सेप्ट को डेवलप किया। और दूसरी एक प्रॉब्लम और थी दोस्तों, जब हम डेटा को ग्लोबल रखते हैं और ये डेटा बहुत सारे फंक्शंस के द्वारा यूज़ किया जाता है, तब हम, तब अगर बहुत बड़ा प्रोग्राम होगा तो हम ये आइडेंटिफाई नहीं कर पाएंगे कि जो डेटा हमारे पास हमको मिल रहा है किस फंक्शन से आया है, ठीक है, और किस फंक्शन ने इसको एक्सेस किया है। तो ये जो है इस वजह से भी, ये भी एक इशू था, इस वजह से नहीं, ये भी एक इशू था, ये भी एक इशू था Procedure oriented programming में। मतलब पहला इशू तो हो गया कि डेटा फ्री और इंडिपेंडेंट है और उसको कोई भी चेंज कर सकता है, और दूसरा इशू हो गया कि ये जो फंक्शन है ये एक्सेस होता है तो फ-, जब बहुत सारे फंक्शंस होंगे और उसका बहुत सारा डेटा होगा तो हम पता नहीं लगा पाएंगे कि किस फंक्शन का कौन सा डेटा है। इन दोनों वजहों से Object Oriented Programming का कॉन्सेप्ट मार्केट में आया। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा। चलिए अब हम चलते हैं OOPs के ऊपर, Object Oriented Programming के ऊपर। अब दोस्तों Object Oriented Programming जो है उसके अंदर जो बड़ा प्रोग्राम है वो छोटे-छोटे प्रोग्राम्स में डिवाइड होता है, पर उसको हम फंक्शंस नहीं बोलते, उसको हम ऑब्जेक्ट्स बोलते हैं, ठीक है। अब दोस्तों ये ऑब्जेक्ट्स होते क्या हैं? ये ऑब्जेक्ट्स होते हैं इंस्टेंस ऑफ क्लास। अब ये क्लास क्या होती है?
तो क्लास होती है collection of data type and functions, मतलब डेटा जो है वो क्लास के अंदर रखा रहेगा, फंक्शन भी क्लास के अंदर रखे रहेंगे और इस क्लास का इंस्टेंस हमारा ऑब्जेक्ट बनेगा। मतलब हम इस क्लास के कितने भी ऑब्जेक्ट बना सकते हैं और ये ऑब्जेक्ट आपस में डेटा को शेयर करेंगे। इससे होगा ये कि जो रियल वर्ल्ड की एंटिटीज़ हैं वो हम आसानी से इम्प्लीमेंट कर पाएंगे। जब हम प्रोग्राम में OOPs का यूज़ करते हैं या OOPs programming का यूज़ करते हैं तो प्रोग्राम रीयूजेबल बन जाता है, मतलब इसको दोबारा यूज़ किया जा सकता है, इफ़िशेंट बन जाता है और ईजी टू यूज़ बन जाता है। ठीक है, इसके अलावा जब programming language object oriented होती है तो प्रोग्राम फास्ट चलता है और इजी चलता है। प्रोग्राम फास्ट होता है और इजी होता है। इसके एग्जांपल्स क्या हैं दोस्तों? C plus plus, Java, Python, C hash और VB.NET, ये सारे जो हैं Object Oriented Programming के कॉन्सेप्ट हैं। मुझे दोस्तों उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा। चलिए अब चलते हैं आगे, मैं आपको बताता हूं कि किस वजह से जो वजह थी उसको किस तरह से सॉल्व किया गया। अब देखिए, मैंने आपको बताया था कि Object Oriented Programming में हम लोग जो बड़ा प्रोग्राम से उसको छोटे-छोटे प्रोग्राम्स में डिवाइड करते हैं, उसको हम बोलते हैं ऑब्जेक्ट्स। तो ये हमारे ऑब्जेक्ट्स हैं। अभी ऑब्जेक्ट्स होते क्या हैं? ये ऑब्जेक्ट्स होते हैं क्लास का इंस्टेंस। अब क्लास क्या होती है? क्लास होती है कलेक्शन ऑफ डेटा, ये हमारे डेटा मेंबर्स, और कलेक्शन ऑफ मेथड्स, ये हमारे मेथड्स। ये मेथड्स इस डेटा के अंदर वैल्यूज़ को इंसर्ट कराते हैं, वैल्यूज़ को डिलीट कराते हैं। तो मतलब जो भी काम हो रहा है वो क्लास के अंदर हो रहा है, है ना, क्लास के बाहर कुछ नहीं हो रहा है। ठीक है, तो और ये क्लास का जो इंस्टेंस है वो क्या कहलाता है? वो कहलाता है ऑब्जेक्ट। तो दोस्तों अब जो भी कुछ हो रहा है यहाँ क्लास के अंदर हो रहा है। अगर हमको दूसरी क्लास से कम्युनिकेशन करना हो तो ये कम्युनिकेशन ऑब्जेक्ट टू ऑब्जेक्ट होता है। एक ऑब्जेक्ट दूसरे ऑब्जेक्ट से हम लोग एक, एक ऑब्जेक्ट दूसरे ऑब्जेक्ट से कम्युनिकेशन करेगा, इसलिए यहाँ पे डेटा जो है सेव हो जा, अ, सेफ हो जाता है और कोई बाहरी फंक्शन चाहे तो भी इस डेटा को एक्स, मतलब इस डेटा को, उम, चेंज नहीं कर सकता, इस डेटा को, अम, देख नहीं सकता या, अम, इस डेटा का यूज़ नहीं कर सकता। तो दोस्तों ये थी प्रॉब्लम और इसको हमने इस तरह से Object Oriented Programming में ओवरकम किया। दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा। ठीक है, चलिए अब हम आगे चलते हैं। अब आप, मैं आता हूं आपको फीचर्स ऑफ OOPs, OOPs में क्या-क्या फीचर्स हैं। अब दोस्तों मैं आपको बताता हूं फीचर्स ऑफ OOPs, OOPs में क्या-क्या फीचर्स हैं। अब दोस्तों मैं आता हूं OOPs के फीचर्स के ऊपर। दोस्तों यहाँ पे हम लोग Procedure के बजाय, Procedure की अपेक्षा डेटा पे एम्फेसिस करते हैं, मतलब हमारे लिए डेटा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, सेकंड फीचर ये हो गया कि यहाँ पे प्रोग्राम्स को छोटे प्रोग्राम्स में डिवाइड किया जाता है, पर उसको हम लोग ऑब्जेक्ट्स बोलते हैं। ऑब्जेक्ट्स क्या होता है? कलेक्शन ऑफ ऑब्जेक्ट्स होता है इंस्टेंस ऑफ क्लास, और क्लास क्या होती है? Collection of data and functions.
ठीक है, इसके बाद आते हैं जो फंक्शंस क्लास ऑब्जेक्ट के अंदर ऑपरेट हो रहे हैं, क्लास के अंदर ऑपरेट हो रहे हैं, वो डेटा के साथ टाइटली बाउंड है। टाइटली बाउंड का मतलब ये होता है क्योंकि एक ही क्लास में डेटा है और एक ही क्लास में फंक्शंस है, इसलिए वो फंक्शंस जो हैं वो टाइटली बाउंड है किसके साथ, उस डेटा के साथ। अब जब क्लास है और क्लास में किसी बाहरी व्यक्ति, मतलब क्लास का इंस्टेंस होता है ऑब्जेक्ट, तो ऑब्जेक्ट बाउंड्री बना देता है, तो डेटा इसकी वजह से हिडन हो जाता है और बाहर के फंक्शंस द्वारा एक्सेस नहीं किया जा सकता, क्योंकि डेटा उस क्लास के अंदर है, वो क्लास का इंस्टेंस बनता है ऑब्जेक्ट। ठीक है, तो और वहाँ पे उन डेटा के अंदर काम करने के लिए फंक्शंस वहीं पर मौजूद रहते हैं, तो डेटा इस वजह से हिडन हो जाता है और बाहर के फंक्शंस उसको एक्सेस नहीं कर सकते। ऑब्जेक्ट में communicate with each other through functions. इसका मतलब ये हुआ दोस्तों कि अगर ऑब्जेक्ट्स को आपस में कम्युनिकेट करना हो तो वो उनके फंक्शंस का यूज़ करते हैं। इसके अलावा इसके एक और फीचर है दोस्तों, फीचर्स तो वैसे बहुत सारे हैं पर जो मैंने मेन फीचर्स हैं वो आपके सामने रखे हैं। इसके अलावा अगर आपको नया डेटा ऐड करना हो, नए फंक्शंस ऐड करना हो, तो आप आसानी से क्लास के अंदर जब चाहें तब उसको ऐड कर सकते हैं। मतलब रीयूजेबिलिटी आप इसमें आपको रीयूजेबिलिटी मिल जाती है। तो दोस्तों ये थे आपके OOPs के फीचर्स। अब दोस्तों मैं आता हूँ कि Procedure oriented programming में और Object Oriented Programming में डिफरेंस क्या होता है। तो सबसे बेसिक डेफिनेशन दोस्तों ये है कि ऑब्जेक्ट OOPs का फुल फॉर्म होता है Object Oriented Programming, पॉप का फुल फॉर्म होता है Procedure oriented programming. ठीक है, OOPs में प्रोग्राम छोटे पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है जिसको हम ऑब्जेक्ट्स बोलते हैं। पॉप में प्रोग्राम को छोटे पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है जिसको हम फंक्शंस बोलते हैं। OOPs के अंदर डेटा जो कंट्रोल किया जाता है वो उसके फंक्शंस के द्वारा किया जाता है। ठीक है, यहाँ पे पॉप में क्या होता है कि जो फंक्शन होता है, मतलब जो डेटा होता है वो ग्लोबल होता है, इसलिए फंक्शंस उस डेटा को कंट्रोल नहीं कर सकते, no control over the data. Object oriented programming में जो हमने कोड लिखा हुआ है हम उसको दोबारा रीयूज़ कर सकते हैं, यहाँ पे आपको रीयूजेबिलिटी का फीचर नहीं मिलता है Procedure oriented programming के अंदर। ठीक है, OOPs का यूज़ बड़े प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने में किया जा सकता है। Procedure oriented programming सूटेबल नहीं होती बड़े प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए। नए डेटा को, नए फंक्शंस को आसानी से ऐड किया जा सकता है, इसके अंदर डेटा और फंक्शंस को ऐड नहीं किया जा सकता। इसमें डेटा हाइडिंग आपको मिलती है क्योंकि ऑब्जेक्ट के अंदर डेटा रहता है, यहाँ पे डेटा की हाइडिंग आपको नहीं मिलती। ठीक है, इसके अलावा ऑब्जेक्ट जो है एक दूसरे से कम्युनिकेशन करते हैं, वो मैसेज पासिंग के थ्रू करते हैं। यहाँ पे जो है फंक्शंस जो आपस में कम्युनिकेशन करते हैं वो पैरामीटर पासिंग के थ्रू करते हैं। इसके अलावा Object Oriented Programming की जो एग्जांपल है वो है C plus plus, Java, V B dot net, C H dot net और VB.NET. यहाँ पे Procedure oriented programming के अंदर है सी, वी बी, फॉरट्रैन और पास्कल, ये हमारी Procedure oriented programming है। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये Traditional Programming और Object Oriented Programming के बीच में डिफरेंस समझ में आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिएगा। चलिए, चलिए मैं आपसे मिलता हूँ अगले वीडियो में। जब तक वंदे मातरम और जय हिंद।